अस्सलाम वालेकुम ऑल डियर्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि एम एस एक्सेस को यूज़ करते हुए table कैसे क्रिएट करते हैं। हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था कि डाटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं, डिफरेंट तरीकाकार उसमें मैंने आपको बताए थे कि डाटाबेस क्रिएट करने के डिफरेंट वेज कौन कौन से हैं। ये सारा डिटेल से बताया था, अगर आपने नहीं देखी पिछली वीडियो तो वो लाजमी देख लें आप, यहाँ से आपको पता चल जाएगा डाटा ब्लैंक डाटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं, सैम्पल डाटाबेस को यूज़ करते हुए कैसे करते हैं, माई टेम्पलेट्स को कैसे यूज़ करते हैं, वो सारा डिटेल से बताया था। खैर तो चलते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। तो ब्लैंक डाटाबेस क्रिएट करना है हमने, तो यहाँ पे सबसे पहला काम आप क्या करें, डाटाबेस का नाम रख लें। मैं एक नाम रख रहा हूँ कॉलेज के नाम से। अब यहाँ पे आपने लोकेशन चूज़ करनी है इस आइकॉन के ऊपर क्लिक करके कि कहाँ पे आपने इसको सेव करना है। तो मैं अपने लैपटॉप के डी ड्राइव में जाके यहाँ पे एक मैंने फ़ोल्डर बनाया हुआ है, तो इसके ऊपर ओके क्लिक कर दें तो ये डाटाबेस बनेगा, कॉलेज के नाम से डाटाबेस बनेगा। किस फोल्डर में? डी ड्राइव में चला जाएगा और आई सी सेकंड ईयर के फोल्डर में। क्रिएट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए डाटाबेस क्रिएट हो चुका है। डाटाबेस जब क्रिएट होता है तो बाय डिफ़ॉल्ट एक table बन जाता है, उसका नाम क्या लिखा होता है, table वन। तो table क्रिएट करने के दो तरीके हैं। कौन सा तरीके? दो तरीके हैं। एक है creating table by using datasheet view, जो ये वाला है, और दूसरा मेथड जो है वो है creating table by using table design. तो मैं पहले जो तरीका है creating table by using datasheet view, उसको हम देख लेते हैं। तो इस तरीकाकार में table बनाने का बड़ा आसान सा तरीका है। वो क्या है कि table इसके ऊपर क्लिक करें तो अभी एक ही बात है, मैं क्लिक करके देखता हूँ, देखिएगा एक और table बन जाएगा। ये देखिए table टू बन गया। ये पहले by table one by default एक वन बना हुआ था, मैं table टू को फॉर the time भी डिलीट कर देता हूँ, इसी के ऊपर मैं काम कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे पहले एक बाई डिफ़ॉल्ट एक कॉलम बना आ जाता है आईडी के नाम से। अगर आपने इसको चेंज करना है तो इसके ऊपर डबल क्लिक कर दें, आप डबल क्लिक कर दें, आप यहाँ पे आप इसको नाम दे सकते हैं, let's suppose roll number. अच्छा, जब आपने बच्चों रोल नंबर लिखना है स्टूडेंट, तो यहाँ पे आपने रोल नंबर के स्पेस नहीं देनी, यहाँ पे या तो इकट्ठा लिख दें या फिर अंडरस्कोर लिख दें आप, ठीक है, इंटर प्रेस कर दें ये रोल नंबर को। अब यहाँ पे दूसरी फील्ड एंटर करनी है, तो ये कुछ डाटा टाइप्स हैं। डाटा टाइप्स हैं, पहले डाटाबेस डाटा टाइप्स को रिव्यू कर लें। एक्चुअली हमने कॉलम का नेम उस हिसाब से रखना है कि जिस तरह का डाटा उस कॉलम में आना होता है। समझे इस बात को, हमने उस कॉलम table के अंदर जो कॉलम क्रिएट करने हैं, कॉलम का नेम और कॉलम की डाटा टाइप चूज़ करनी होती है जिस तरह का डाटा उस कॉलम में हमने सेव करना होता है। तो एम एस एक्सेस में जो डाटा टाइप्स हैं वो text, number, currency, date and time, yes no, lookup, rich text, memo, attachment, hyperlink वगैरह वगैरह। तो ये यहाँ पे हम एक वेबसाइट के ऊपर खोले हुए, तो यहाँ पे देखें आप कि कुछ डाटा टाइप्स जो हैं वो कौन कौन सी टेक्स्ट, टेक्स्ट डाटा टाइप जो होती है वो को किस लिए यूज़ होगी? Text or mix of text as well as number does not use for calculation such as telephone number, ID. तो ये हम यूज़ करेंगे जब हम हमने कॉलम के अंदर उस पूरे कॉलम में टेक्स्ट टाइप का डाटा आना होता है। मेमो भी टेक्स्ट डाटा को स्टोर करने के यूज़ होता है, मगर इसका साइज़ जो है वो ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, ये देखें 255 करैक्टर्स तक और ये जो है 64,000 करैक्टर्स तक सेव कर लेगा। नंबर, न्यूमेरिक डाटा स्टोर करने के लिए, डेट एंड टाइम, डेट और टाइम को स्टोर करने के लिए, और करेंसी, करेंसी के लिए, ऑटो नंबर ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट करने के लिए। ये प्राइमरी की जिस जिस कॉलम को बनाना होता है ना उसकी डाटा टाइप हम ऑटो नंबर रखते हैं। अभी table बनाते हैं तो क्लियर हो जाएगा। येस और नो, बुलियन डाटा टाइप यानी ट्रू और फॉल्स। ओ एल ई ऑब्जेक्ट, अगर हमने अपने कॉलम के अंदर किसी अदर फाइल को वर्ड या एक्सेल वगैरह को अटैच करना हो तब हम O L E object use करेंगे डाटा टाइप। और हाइपरलिंक, किसी वेबसाइट का लिंक अटैच करना हो तो, अटैचमेंट, कोई ईमेल वगैरह अटैचमेंट करनी हो तो, लुकअप विजिट, इसका भी आपको बताते हैं अभी। तो चलते हैं हम अपने एम एस एक्सेस की विंडो के ऊपर। तो यहाँ पे डाटा टाइप चूज़ कर लें। अब मैंने एक और कॉलम बनाना है table का, उसका नाम रखना है नेम। तो ने कॉलम बनाने से पहले उसकी टाइप चूज़ कर ले। नेम किस तरह का डाटा उसमें आएगा, टेक्स्ट टाइप का डाटा, ठीक है। तो इसका कॉलम का नाम यहाँ पे लिख दें आप नेम। इस तरह नेक्स्ट कॉलम जो बनाना है, दूसरा table पहले क्या आ रहा है, the name you supplied is reserved word. Reserved word है वह specific meaning to Microsoft Access. मतलब क्या है कि ये जो मैंने नेम रखा है ना, इसको मैं table के नाम के तौर पे यूज़ ना करूं, क्योंकि रिजर्व्ड वर्ड, की वर्ड्स, ये कुछ स्पेशल वर्ड्स होते हैं जिनको हम डाटा कॉलम के नेम के तौर पे हम नहीं ले सकते। तो यहाँ पे मैं ऐसा करता हूँ, एक table चूँकि मैंने स्टूडेंट के नाम से बनाना है table, तो S T D underscore name इस कॉलम का नाम है। इंटर की प्रेस करता हूँ, अब ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट एक और कॉलम बनाते हैं जी। चले वो डेट ऑफ बर्थ के लिए बनाना है, बना उसका ना table का नाम रखना है डेट ऑफ बर्थ, उसकी टाइप कर देते हैं डेट एंड टाइम। तो इसका यहाँ पे कॉलम बना लिख देते हैं date of birth, D O B, तो ये कॉलम बन गया। इस तरह आपने वेबसाइट, आपकी कोई वेबसाइट है उसके लिए कॉलम बनाना है, तो यहाँ पे लिख देता हूँ हाइपर लिंक। डाटा टाइप उसकी क्या होगी, हाइपर लिंक। इस कॉलम का नाम लिख देते हैं जी वेबसाइट। ये देखें वेबसाइट, ये कॉलम का इंटर की के प्रेस करें तो ये देखें। आप आप क्या करें, इस कॉलम table को सेव कर दें। ये इसके ऊपर लेके आए, राइट क्लिक करें और सेव के ऊपर क्लिक कर दें। इस table का कोई ना कोई नाम रख दें, मैं नाम रख देता हूँ जी स्टूडेंट्स, ओके के ऊपर क्लिक कर दें तो ये एक table बन गया है। अब यहाँ पे table एंट्री कर, अब इसको पहले वाले table जो है ना, ये वाले table प्राइमरी की भी बनाना है। प्राइमरी की यहाँ पे नहीं हम वो बनाएंगे, हम उसके हिसाब से डिज़ाइन व्यू में ही, ठीक है। तो वैसे बाय डिफ़ॉल्ट जब Datasheet View में table बनाया जा रहा होता है तो ये पहला वाले कॉलम होता है, ये ऑटो नंबर, ऑटो नंबर जिसकी भी टाइप कर देंगे ना तो वो प्राइमरी की ही होता है एक्चुअली। तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे मैं एंट्री कर रहा हूँ, नहीं हो रही, ये देखें रोल नंबर नहीं है, क्यों? क्योंकि ये ऑटो नंबर है। जैसे स्टूडेंट नेम, यहाँ पे मैं कोई भी नेम लिखूंगा ना तो उस यहाँ पे आईडी वन ऑटोमेटिकली आ जाएगा। यहाँ पे देखें मैं लिख रहा हूँ अली, देखें वो आईडी वन हो गया। डेट ऑफ बर्थ, अब यहाँ पे ये देखिए date of birth, date and time रखी थी ना इसकी टाइप, ये देखें आप ज़रा यहाँ पे डेट एंड टाइम रखी थी ना, तो यहाँ पे क्या करें ये आ गया। तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आप चूज़ करें, let's suppose ये वाला है जी, आ, ओके ठीक है। ऐसा वेबसाइट, वेबसाइट का लिंक देना है तो यहाँ पे लिख दें W W dot Facebook, suppose Facebook dot com, तो ये चीज़ ओके, तो ये चीज़ आ गई। अच्छा अब दूसरी एंट्री करनी है, दूसरी एंट्री करनी है, सपोज अली अहमद, दूसरी, अब इसकी यहाँ पे आईडी खुद ऑटोमेटिकली टू हो जाएगी, तो ये यहाँ, यहाँ पे लिखता हूँ अहमद, ठीक है। इस तरह आप यहाँ पे चूज़ करेंगे, ये चीज़ एंट्री करते जाएंगे। तो ये एक table क्रिएट करने का तरीका है MS ACCESS में। कौन सा तरीका है? Creating table by using Datasheet View, ठीक है। तो Datasheet View को यूज़ करते हुए हम जो table क्रिएट करते हैं वो हम इस तरीके से क्रिएट करेंगे। ओके, तो नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो डिज़ाइन व्यू में कैसे table क्रिएट करते हैं। उसके लिए मैं एक न्यू वीडियो बनाऊंगा, फिलहाल के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि table क्रिएट करना है कैसे डिज़ाइन व्यू को यूज़ करते हुए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।